हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है DSGuruji में। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा फार्मासिस्ट सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का संशोधित नोटिफिकेशन जारी किया है। इसमें कुछ नियमों का संशोधन किया गया है, कुछ नियमों को पहले के जैसा ही रखा है। तो इन्हीं के बारे में जानेंगे कौन कौन से स्टूडेंट संशोधन करवा सकते हैं जिन्होंने पहले आवेदन किया था। इन सभी बातों को मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी इस नोटिफिकेशन के थ्रू। ये नोटिफिकेशन कल जारी किया गया है और इसमें टोटल जो पद है वो पदों की संख्या है 1736 टोटल पद है, जिसमें गैर अनुसूचित क्षेत्र के 1538 और अनुसूचित क्षेत्र के कुल एक सौ अट्ठानवे पद है। जिसमें एक लाइन साफ-साफ लिखी गई है कि जिन अभ्यर्थियों ने पूर्व में इन पदों हेतु ऑनलाइन आवेदन कर दिया है उन्हें दोबारा ऑनलाइन आवेदन करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ध्यान रखिएगा, जिन्होंने पहले आवेदन कर दिया है उन्हें आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है तथा जिनको संशोधन करवाना है पुराने आवेदकों को वो संशोधन भी इसमें करवा सकते हैं। इसमें अति पिछड़ा वर्ग को 5% आरक्षण दिया गया है। उसके साथ ही आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण इसमें दिया गया है। दिव्यांगजनों के लिए 4% आरक्षण इसमें दिया गया है। फार्मासिस्ट के गैर अनुसूचित क्षेत्र के पदों का वर्णन भी इसमें किया गया है और अनुसूचित क्षेत्र के पदों का वर्णन भी इसमें किया गया है। इसके साथ इसमें लिखा भी गया है कि पदों की संख्या में कमी और वृद्धि की जा सकती है। जिन अभ्यर्थियों ने फार्मासिस्ट के उक्त पदों की भर्ती हेतु बोर्ड के विज्ञापन संख्या चौदह दो हज़ार अठारह दिनांक तेरह आठ दो हज़ार अठारह के अनुसार आवेदन कर दिया है उन्हें पुनः ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसमें यह भी लिखा गया है कि पूर्व में जिन अभ्यर्थियों ने आवेदन कर दिया है उन्हें अपने ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करने हेतु ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करने की सुविधा भी दी जाएगी। तो ये बात बहुत बड़ी बात यहाँ पर लिखी गई है, संशोधन करने की आपको सुविधा इसमें दी जाएगी। इसके साथ ही आप जान लेते हैं कि फॉर्म फिलिंग की डेट क्या क्या रहेगी और संशोधन की डेट्स क्या क्या रहेगी। तो फॉर्म फिलिंग और शुल्क जमा कराने की तिथि रहेगी ग्यारह बारह दो हज़ार उन्नीस से दस एक दो हज़ार उन्नीस तक फॉर्म फिल किए जा सकते हैं। संशोधन की डेट भी इसमें बताई गई है, संशोधन की डेट इसमें बताई गई है। ऐसे अभ्यर्थी जो अब अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग तथा राजस्थान दिव्यांग अधिकार नियम 2018 दिनांक तेईस एक दो हज़ार उन्नीस के अनुसार दिव्यांगजन की श्रेणी में आते हैं तो अपने ऑनलाइन आवेदन में अपनी श्रेणी के संबंध में वांछित संशोधन कर सकते हैं। नवे आवेदक अपने ऑनलाइन आवेदन में संशोधन दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार बीस से दिनांक सत्रह एक दो हज़ार बीस तक संशोधन शुल्क तीन सौ रुपये ऑनलाइन जमा करवा सकते हैं तथा पुराने आवेदक उपरोक्त श्रेणियों में संशोधन दिनांक अठारह एक दो हज़ार बीस से दिनांक चौबीस एक दो हज़ार बीस तक शुल्क प्रक्रिया में शुल्क इनको नहीं देना है, निःशुल्क ये अपना संशोधन करवा सकते हैं। कुछ नियम इसमें सेम रखे गए हैं, इनमें जो नियम है वो है कि परीक्षा शुल्क, प्रवेश पत्र, आरक्षण संबंधी प्रावधान, वेतनमान, पात्रता एवं शैक्षिक योग्यता, राष्ट्रीयता, आयु संबंधी प्रावधान, अनुभव का प्रारूप, अंशदायी पेंशन, विवाह पंजीयन, नियुक्ति की अयोग्यताएं, परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम पूर्व विज्ञापन चौदह दो हज़ार अठारह दिनांक तेरह आठ दो हज़ार अठारह के अनुसार ही रखी जाएगी। तो ये चीजें इसमें चेंज नहीं की गई है। जो संशोधन इसमें किया गया वो मैंने आपको बताया, जिन चीजों का संशोधन नहीं किया गया वो भी आपको बता दिया। तो दोस्तों ये थी जानकारी फार्मासिस्ट भर्ती परीक्षा 2018 से जुड़ी। Thank you so much, thanks for watching.